नमस्कार, मेरा नाम है शिवम कुमार लोटसवे और मैं आज आपको एक बहुत ही फेमस लेसन एक्सप्लेन करने वाला हूं। लेसन का टाइटल है गीतांजलि, जिसे लिखा है Rabindranath tagore जी ने। सबसे पहले हम इस लेसन के टाइटल के बारे में जानेंगे, तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। गीतांजलि। गीतांजलि शब्द असल में दो शब्दों को मिलाकर बनाया गया है, जिसमें से पहला शब्द है गीत और दूसरा शब्द है अंजलि। गीत का मतलब होता है गाना या फिर सॉन्ग, और अंजलि का मतलब होता है अर्पित करना, समर्पित करना या फिर प्रदान करना। तो गीतांजलि का मतलब होगा सॉन्ग ऑफरिंग। दोस्तों, एक और शब्द है जो कि गीतांजलि से मिलता जुलता है, वह शब्द है श्रद्धांजलि। जब हम किसी महापुरुष को श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं तो उसे श्रद्धांजलि कहा जाता है, और ठीक इसी के जैसा ही शब्द है गीतांजलि। दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्लाइड पर, जहां पर हम ऑथर Rabindranath tagore जी के बारे में जानेंगे। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। Rabindranath tagore. Rabindranath tagore जी का जन्म हुआ था सेवेंथ मई अठारह सौ इकसठ में और इनकी मृत्यु हुई थी सेवेंथ अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस में। दोस्तों, अब आप Rabindranath tagore जी का एक बहुत ही प्यारा स्केच इस स्लाइड में आसानी से देख पा रहे होंगे। Rabindranath tagore जी ने अपनी कई सारी कहानियां, अपनी कई सारी कृतियां अपने पेन नेम यानी कि अपने उपनाम से लिखी थी। उनका उपनाम था भानु सिंह ठाकुर। Rabindranath tagore जी एक poet, play writer, essayist, short story writer, composer के साथ ही साथ वे एक बहुत ही शानदार चित्रकार भी थे। Rabindranath tagore जी ऐसे पहले नॉन यूरोपियन व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। Rabindranath tagore जी को उन्नीस सौ तेरह में गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया। दोस्तों, गीतांजलि असल में पोएम्स का कलेक्शन है। अब हम बात करेंगे Rabindranath tagore जी के कुछ बहुत ही फेमस नोटेबल वर्क के बारे में, जैसे कि गीतांजलि, गौरा और काबुलीवाला। मैं आपको यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जर्नल नॉलेज की बात भी बताने वाला हूँ। पूरे विश्व में Rabindranath tagore जी एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने दो राष्ट्रों के लिए राष्ट्रगान लिखे। भारत के लिए उन्होंने लिखा जाना गाना माना और बांग्लादेश के लिए लिखा आमार सोनार बांग्ला। दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्लाइड पर, जहां पर मैं आपको ये पूरा लेसन बहुत ही सरल शब्दों में एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। सबसे पहले हम यहां पर कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स देखेंगे।
दाऊ का मतलब होता है तुम, हास्ट का मतलब होता है ने, दाई का मतलब होता है तेरा, फ्रेल का मतलब होता है कमजोर, वेसल का मतलब होता है बर्तन, एम्प्टीएस्ट का मतलब होता है खाली कर दिया और रीड का मतलब होता है बांसुरी। Thou hast made me endless, such is thy pleasure. Rabindranath Tagore ji ने सॉन्ग की पहली लाइन में ये कहा है कि हे परमपिता परमेश्वर भगवान, आपने मुझे अनंत कर दिया है, जिसे लेकर मैं बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न हूँ, बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। दोस्तों, असल में हिंदू धर्म एवं मान्यताओं के अनुसार ऐसा माना गया है कि जितने भी जीवित लोग हैं उनमें प्राण होते हैं और प्राण कभी भी मरते नहीं। इसीलिए जो पोइट हैं वे धन्यवाद करते हैं भगवान का कि आपने मुझे अमर कर दिया है, क्योंकि आत्मा कभी भी नहीं मरती। This frail vessel thou emptiest again and again and fillest it ever with fresh life. इस पंक्ति से रविंद्रनाथ टैगोर जी हमें ये बताना चाहते हैं कि इंसानी शरीर किसी कच्चे बर्तन के समान है, जिसे हम जितनी भी बार भरें वह हमेशा खाली का खाली ही बना रहता है। इंसानी शरीर नश्वर है, यानी कि हमारी कभी भी मृत्यु हो सकती है, लेकिन आत्मा हमेशा अमर है। वह हमेशा किसी नए जीवन को ढूंढ लेती है और उसमें जाकर बस जाती है। दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्लाइड पर। सबसे पहले हम कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स देखेंगे। डेल्स का मतलब होता है घाटी, एटर्नली का मतलब होता है अनंत काल तक, इमॉर्टल यानी कि अमर, अटरेंस का मतलब होता है कथन या फिर उच्चारण, और इनएफेबल का मतलब होता है अकथनीय। This little flute of a reed thou hast carried over hills and dales. कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने इंसानी शरीर को किसी बांसुरी के रूप में देखा है। जिस प्रकार से बांसुरी में ऊंचे स्वर होते हैं, नीचे स्वर होते हैं, जो किसी पहाड़ की तरह तो कभी किसी घाटी की तरह हमें सुनाई पड़ते हैं। ठीक इसी प्रकार से हमारे जीवन में भी हमें कभी बहुत ज़्यादा सुख मिलता है तो कभी हमें बहुत सारा दुख का सामना भी करना पड़ता है। And hast breathed thou its melodies eternally new. जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि हमारी आत्मा अमर है, वह हमारा शरीर छोड़कर किसी दूसरे शरीर में प्रवेश कर सकती है जब हमारी मृत्यु हो जाती है, और फिर जब वह दूसरे के शरीर में प्रवेश करती है तो वह उसके शरीर से ही काम करती है, उसके शरीर में ही क्रिया करती है। इसी को रविंद्रनाथ टैगोर जी ने हमें बांसुरी के एक एग्जाम्पल से समझाया है। जब हमारे शरीर के अंदर से आत्मा निकलती है तो वह एक नए शरीर में प्रवेश करती है और फिर वह उसके जरिए ही सांस लेती है, और ये प्रक्रिया अनंत काल तक चलती चली जाती है, क्योंकि जीवन मरण जब तक रहेगा तब तक आत्मा रहेगी, और जब तक आत्मा रहेगी तब तक ये प्रोसेस हमेशा चलता ही रहेगा।
At the immortal touch of thy hands my little heart loses its limit in joy and gives the birth to utterance ineffable. कवि Rabindranath टैगोर यहाँ पे कहते हैं कि जब परम पिता परमेश्वर अपने हाथों से जब मुझे छूते हैं तो मेरा छोटा सा दिल बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, प्रसन्नता से भर जाता है और मुझे इतनी ज़्यादा खुशी होती है कि जिसे मैं अपने शब्दों से भी बयान नहीं कर सकता। यानी कि वह खुशी अकथनीय है, यानी कि उसे बोलकर बताया नहीं जा सकता। दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्लाइड पर। Thy infinite gifts come to me only on these very small hands of mine. हे परमपिता परमेश्वर, आपने मुझे जीवन भर बहुत सारी खुशियां दी हैं, बहुत सारे गिफ्ट्स दिए हैं, लेकिन मेरे हाथ बहुत ही छोटे हैं और आप लगातार खुशियां और गिफ्ट्स देते ही चले आ रहे हैं। दोस्तों, हम सभी अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा खुश हैं। हमारे पास दो वक्त का खाना है, एक अच्छा माहौल है और हम अपने जीवन में कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास मूलभूत सुविधाएं भी नहीं हैं। इसीलिए परमपिता परमेश्वर को सबसे सुप्रीम पावर मानते हुए Rabindranath टैगोर ने कहा है कि आपने मुझे जीवन भर खुशियां दी है और मेरे तो हाथ छोटे पड़ गए हैं, आपने मुझे इतनी खुशियां दी हैं। Ages pass and still thou pourest and still there is a room to fill. Pourest का मतलब होता है मूसलाधार वर्षा करना। मूसलाधार का मतलब होता है लगातार जब बारिश गिरती है तो उसे मूसलाधार बारिश कहा जाता है। यानी कि बहुत ज़्यादा समय बीत गया है, लेकिन अभी भी परमपिता परमेश्वर आप मुझे लगातार खुशियां देते चले आ रहे हैं और आप लगातार मुझे गिफ्ट दे रहे हैं। और अभी भी जब तक मेरे पास थोड़ी सी भी जगह बची होगी, आप मुझे लगातार ऐसी ही खुशियां देते ही रहेंगे। इस चैप्टर में हमें एक सॉन्ग और भी दिया गया है जिसका एक्सप्लेनेशन मैं आपको इसी वीडियो में प्रोवाइड कर रहा हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स देखेंगे। सैल्यूटेशन का मतलब होता है अभिवादन, दी का मतलब होता है तुमको, बर्डन यानी कि बोझ, अनशेड का मतलब होता है बोझ उतार लेना। In one salutation to thee my God, let all my senses spread out and touch this world at thy feet. Salutation का मतलब होता है अभिवादन। जिस प्रकार हम हिंदी में नमस्ते कहते हैं, इंग्लिश में हम हेलो कहते हैं या फिर हम कभी कभार राम राम कहते हैं, तो इसे सैल्यूटेशन कहा जाता है। ठीक इसी प्रकार का सैल्यूटेशन कवि ईश्वर को करते हैं और उनसे एक प्रार्थना भी करते हैं कि उनके जितने भी सेंसेस हैं सेंसेस का मतलब होता है देखना, सुनना, बोलना, सूंघना या फिर टच करना, महसूस करना। उन सभी को वो बाहर निकालकर उनका पूर्ण इस्तेमाल कर कर, उन्हें पूरी तरीके से इस्तेमाल कर कर इस पूरे संसार को वह देखना चाहते हैं, महसूस करना चाहते हैं। और इस संसार को महसूस करना ठीक वैसा ही होगा जैसे परम पिता परमेश्वर के चरणों को छूना, उनके पैरों को महसूस करना। Like a rain cloud of July hung low with its burden of unshed showers let all. आप सभी ने जुलाई के महीने में बारिश से भरे हुए बादलों को जमीन के बहुत ही नीचे उड़ते हुए देखा होगा, क्योंकि उनमें वजन होता है और वह अपना पूरा भार जमीन पर उड़ेलना चाहते हैं, वह अपना भार उतारना चाहते हैं। इस लाइन का मीनिंग आपको और भी अच्छे तरीके से नेक्स्ट लाइन में मिलेगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। My mind bent down at thy door in one salutation to thee. जिस प्रकार से बादल अपना पूरे वजन को हल्का करना चाहते हैं, ठीक उसी प्रकार से कवि ये कहते हैं कि उनके मस्तिष्क में जितनी भी बुराइयां हैं, जितनी भी परेशानियां हैं, वो उन्हें हल्का करना चाहते हैं और इसके लिए वे अपने सर को परम पिता परमेश्वर के दरवाजे के सामने नीचे झुकाते हैं और उन्हें प्रणाम करते हैं। अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्लाइड पर। डाइवर्स का मतलब होता है भिन्न या फिर विविध। Let all my songs gather together, their diverse strain into a single current and flow to a sea of silence in one salutation to thee. कवि Rabindranath टैगोर इन पंक्तियों के माध्यम से कहते हैं कि उनके जितने भी विभिन्न तरीके के गीत हैं, जैसे कि कोई गीत उनका खुशी पर है, कोई दुख पर है, कोई गीत उनका प्रकृति प्रेम पर है या फिर कोई गीत उनका समाज पर है। अगर उन सभी गीतों को एक संगीत में पिरो दिया जाए तो वह किसी पानी की धारा के समान दिखाई पड़ेगा। दोस्तों, अगली लाइन में उन्होंने एक एग्जाम्पल के माध्यम से बताया है कि वह परमपिता परमेश्वर को किस प्रकार से नमन कर रहे हैं। कल्पना कीजिए कि आप समुद्र के उस हिस्से पर हैं जहां चारों ओर सन्नाटा है और केवल लहरों की ही आवाज़ सुनाई दे रही है। तो जिस प्रकार से उस लहरों की आवाज़ सुनाई दे रही है, पानी की आवाज़ सुनाई दे रही है, ठीक इसी प्रकार का नमस्कार कवि परमपिता परमेश्वर को कर रहे हैं। इसका यह मतलब भी हो सकता है कि कवि यह चाहते हैं कि उनके सभी गीत परमपिता परमेश्वर का गुणगान करें। दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्लाइड पर। वोयाज का मतलब होता है समुद्री यात्रा, फ्लॉक यानी कि झुंड और क्रेन्स का मतलब होता है सारस। Like a flock of homesick cranes flying night and day back to their mountain nest. Let all my life take its voyage to its eternal home in one salutation to thee.
होमसिक का मतलब होता है जो घर में रहना ज़्यादा पसंद करता है। सारस वह पक्षी होते हैं जो झुंड में उड़ान भरते हैं। वे दिन भर इधर उधर घूमते हैं खाने की तलाश में और वे लंबी यात्राएं करते हैं, लेकिन रात होने से पहले वे सभी अपने पर्वतीय घोंसलों में वापस आ जाते हैं और अपना समय अपने बच्चों के साथ अपने बिताते हैं। कवि कहते हैं कि हम सभी की जिंदगी इसी प्रकार की है। हम दिन में निकल जाते हैं दूर यात्राओं पर, लेकिन आखिरकार अपने घर आते हैं। कवि आगे कहते हैं कि let all my life take its voyage to its eternal home in one salutation to thee. आगे वे कहते हैं कि हम सभी अपनी समुद्र यात्रा पर हैं, यानी कि जिस प्रकार से हम समुद्री यात्रा करते हैं तो समुद्री यात्राएं अक्सर लंबी होती हैं और इन यात्राओं में हमें अपना पूरा सामान का बंदोबस्त कर कर चलना होता है। तो कवि कहते हैं हम सभी एक समुद्री यात्रा पर हैं जहां पर हमने अपने अपने सामानों का बंदोबस्त कर कर रखा है, लेकिन आखिरकार हमारी जो मंजिल है वो एक ही है और वो है एटर्नल होम, अंततः घर, और वह घर है परमपिता परमेश्वर का। हम सभी अपनी अपनी राहों से, अपनी अपनी समुद्री राहों से, अलग अलग जगहों से हमें केवल एक ही घर पहुंचना है और वह घर है परमपिता परमेश्वर का। दोस्तों, ये था पूरी पोएम का एक्सप्लेनेशन। आशा करता हूँ कि आपको ये पूरी पोएम बहुत ही आसान शब्दों में समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन ज़रूर दबाएं, अपने आसपास सफाई बनाए रखें और अपने जीवन में एक पेड़ ज़रूर लगाएं। आपने मुझे इतना समय दिया, मैं आपका आभारी हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।